दोस्तों, कई लोग बोलते हैं कि RCB एक खराब फ्रेंचाइजी और तुम लोग सपोर्ट क्यों करते हो, तो मैं उनको यही बोलता हूं कि पांच-पांच ट्रॉफी जीतने वाली फ्रेंचाइजी को तो कोई भी सपोर्ट कर देगा। एक ऐसी फ्रेंचाइजी जिसका हमें पता है कि इनकी औकात नहीं है कभी जीतेंगे, फिर भी सपोर्ट करना, मेरे ख्याल से ये सबसे बड़ी फ्रेंचाइजी है। मैनचेस्टर यूनाइटेड, लिवरपूल, जेठा के जब आज किसी की ऐसी फैन फॉलोइंग नहीं होगी। और RCB देखो महिलाओं के लिए क्या करती है। जिन महिलाओं की कम उम्र में शादी हो जाया करती थी, उन्होंने कह दिया अपने माँ बाप से कि RCB जीतेगी तो हम शादी करेंगे। देखो उनकी शादी टल गई। RCB is a father son story. हम लोग बोलते हैं कि हमारे बाप ने हमारे लिए किया ही क्या है। RCB कभी नहीं कहता कि हमारा बाप हमें छोड़ के क्यों भाग गया। आज RCB सिखा रही है कि कैसे इक्वेशन बिठाया जाता है, समीकरण कैसे जीतने के चांसेस, प्रोबेबिलिटी, ये वो देश को मैथमेटिक्स सिखा रही है RCB. और ये नहीं देख रहे हो कि RCB समाज का कितना भला कर रही है। जो भी IPL से पैसे कमाती है उसका बियर बना देती है किंगफिशर स्ट्रांग, और उससे समाज का भला होता है क्योंकि वो बियर पी के हम सो जाते हैं, समाज में नहीं निकलते हैं, कुछ गुंडागर्दी नहीं होती है उससे। और RCB डेमोक्रेसी का कितना अच्छा एग्जाम्पल है। मतलब आप सीधे बोल सकते हो अपने मेन खिलाड़ी को कि आपका स्ट्राइक रेट खराब है। इस देश में आप बोल सकते हैं किसी को कि आपका स्ट्राइक रेट खराब है। अरे RCB हमें मेंटल हेल्थ अवेयरनेस कराती है यार, कि हमारे फैंस की मेंटल हेल्थ ठीक नहीं है, इनको ठीक करो। लोग देखते हैं कि अच्छा ऐसे भी लोग होते हैं, अवेयर हो रहे हैं हम।